दोस्तों, रात को सितारों से भरा आसमान बहुत ही अमेजिंग लगता है। ये सितारे रात को जब टिमटिमाते हैं तो एक अलग ही नजारा होता है। इंग्लिश में हम इन्हें twinkling of star भी कहते हैं। जी हाँ दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम सीखेंगे क्या होता है twinkling of star, क्या होता है atmospheric refraction यानी basic concept of atmospheric refraction, और सीखेंगे कैसे atmospheric refraction की वजह से होता है twinkling of star. और एक इंटरेस्टिंग फैक्ट, हबल टेलीस्कोप को स्पेस में ही क्यों रखा गया है, अर्थ पर क्यों नहीं। हर साल बोर्ड में atmospheric refraction से रिलेटेड एक से दो मार्क्स के क्वेश्चन जरूर आते हैं, तो इस वीडियो को आखिर तक पूरा देखें और कहीं पर भी स्किप ना करें। सो दोस्तों, physics ki watt यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है। इस चैनल पर आप और मैं मिलकर लगा रहे हैं टॉपिक twinkling of star की वॉट, छोड़ेंगे नहीं। Atmospheric refraction से related topic, why do planet not twinkle, apparent shift in star position, early sunrise and delay sunset के वीडियो और इस टॉपिक के नोट्स आपको पीडीएफ फॉर्मेट में, इन सभी के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। हम लोगों ने ट्विंकल ट्विंकल लिटिल स्टार तो बहुत सुना है, बट एक्चुअल में ट्विंकल की डेफिनेशन क्या होती है देखते हैं। ट्विंकल का मतलब होता है shining that changes constantly from bright to faint, यानी कभी स्टार ज्यादा चमकता है तो कभी कम। अब हम समझते हैं atmospheric refraction को। ज्योग्राफी में हमने पढ़ा था कि अर्थ के चारों तरफ एटमॉस्फेरिक गैसेस की डिफरेंट लेयर्स होती हैं, जैसा कि आप इस डायग्राम में देख सकते हैं। ये लेयर्स टेम्परेचर, प्रेशर, डेंसिटी और रिफ्रैक्टिव इंडेक्स में एक दूसरे से बिल्कुल अलग होती हैं। लोएस्ट लेयर, जिसे हम ट्रोपोस्फेयर भी कहते हैं, इसमें हाईएस्ट प्रेशर होता है, इसलिए डेंसिटी भी हाईएस्ट होती है। और इसके अपोजिट सबसे ऊपर वाली लेयर एक्सोस्फेयर में लोएस्ट प्रेशर होता है, तो उसमें डेंसिटी भी लोएस्ट होती है। तो एक बात साफ है कि हर लेयर एक ट्रांसपेरेंट मीडियम की तरह होती है, बट उनकी डेंसिटी अलग-अलग होती है। या हम कह सकते हैं कि हर एक लेयर एक डिफरेंट ट्रांसपेरेंट मीडियम की तरह एक्ट करती है, जिसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स अलग-अलग होता है।
दूसरी बात, इवन सिंगल एटमॉस्फेरिक लेयर की भी बात करें तो उसकी भी डेंसिटी टाइम के साथ चेंज होती रहती है। इसका कारण है अर्थ की मूवमेंट। अर्थ के साथ डिफरेंट लेयर्स भी मूव करती हैं और एक जगह पर भी एक लेयर की डेंसिटी हर समय चेंज होती रहती है, यानी रिफ्रैक्टिव इंडेक्स भी चेंज होता रहता है। यानी एटमॉस्फेयर में लाइट के रास्ते में आने वाली लेयर की डेंसिटी या कहें रिफ्रैक्टिव इंडेक्स समय-समय पर चेंज हो रहा है, यानी हर समय पर लाइट डिफरेंट डायरेक्शन में बेंड हो रही है। एटमॉस्फेरिक लेयर की वजह से लाइट रेज की रिफ्रैक्शन को हम एटमॉस्फेरिक रिफ्रैक्शन कहते हैं। जैसा कि आप इस डायग्राम में देख सकते हैं, लाइट रेज फ्रॉम स्टार आ रही हैं, ये एटमॉस्फेयर की लेयर से बाहर एक स्ट्रेट लाइन में है, बट एटमॉस्फेयर के अंदर आते ही इसकी डायरेक्शन बार-बार चेंज हो रही है। अगर आप यहाँ पर खड़े हुए एक ऑब्जर्वर हैं तो आप देख सकते हैं एक रे एक समय आपकी आईज में आ रही है और दूसरे समय आईज में नहीं आ रही है। इसलिए लाइट रेज जब एक स्टार से आपकी तरफ आती है तो एटमॉस्फेरिक रिफ्लेक्शन की वजह से उनकी डायरेक्शन लगातार चेंज होती रहती है। इसका मतलब है कि कभी ज्यादा लाइट रेज आपकी आईज तक पहुंचती हैं और कभी कम। जब ज्यादा लाइट रेज आपकी आईज तक पहुंचती हैं तो स्टार ब्राइट नजर आता है और जब लाइट रेज कम पहुंचती हैं तो स्टार फेंट नजर आता है और इसे ही कहा जाता है twinkling of star. आइए अब समझते हैं कि हबल टेलीस्कोप को आउटर स्पेस में ही क्यों रखा गया है। एटमॉस्फेरिक रिफ्रैक्शन की वजह से स्टार्स की जो पिक्चर्स ली जाती है, अगर टेलीस्कोप को अर्थ पर रखा जाए तो जैसा कि आपको अभी एक्सप्लेन किया था, लाइट की अमाउंट बदलती रहती है। इसी प्रॉब्लम को दूर करने के लिए हबल टेलीस्कोप को स्पेस में रखा गया है ताकि स्टार्स और प्लैनेट्स की फुल लाइट वाली कलर और क्लियर पिक्चर्स ली जा सके। I am sure आज का ये वीडियो आपको जरूर पसंद आया होगा। पीकेडब्ल्यू यानी physics ki watt यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि कोई भी लेटेस्ट और इंपॉर्टेंट वीडियो मिस ना हो। और अगर वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया है तो लाइक करें और शेयर करें। अगली वीडियो में फिर से मिलते हैं, तब तक के लिए सितारों की तरह शाइन करते रहिए, जगमगाते रहिए और हमारे साथ मिलकर लगाते रहिए फिजिक्स के टॉपिक्स की वाट, छोड़ेंगे नहीं।